A sum of money is sufficient to pay A's wages 21 days and B's wages 28 days. The same money is sufficient to pay the wages of both for, अब ए का, ए को कितना दिन देने के लिए यहाँ पे है 21 दिन के लिए, बी को कितना दिन के लिए सर 28 दिन के लिए, तो इन दोनों को वेजेस का रेशियो कितना हो जाएगा सर? क्या ये ऐसा करना पड़ेगा या फिर नॉर्मली कुछ करना पड़ेगा? तो अच्छा सर सोचते हैं कि ए 21 दिन में कोई काम करता है, बी वही चीज़ 28 दिन में करता है, इन दोनों का एफिशिएंसी का रेशियो निकाल लेते हैं, ठीक है। या फिर ऐसा करते हैं कि टोटल कितना दिन में काम करता है ये देख लेते हैं, ऐसा भी हो सकता है ना। हाँ सर हो सकता है। कैसे होगा? देखो 21 दिन के लिए है, इसका 28 दिन के लिए टोटल के लिए कितना हो जाएगा sir, X Y upon X plus Y, इक्कीस प्लस अट्ठाईस, तो कितना हो रहा है सर इक्कीस इंटू अट्ठाईस अपॉन उनचास, ठीक है। तो सात तीन इक्कीस, सात सात उनचास, सात चौके अट्ठाईस, तो चार तीन बारह दिन के लिए दोनों के लिए देना है। ये थोड़ा सा घुमा के बोल दिया था कि ए इक्कीस दिन में कोई काम करता है, बी अट्ठाईस दिन में कोई काम करता है, तो दोनों ने मिलकर कितना दिन में कर, काम करेगा। इसको वेजेस के अनुसार आपको दिया हुआ है ताकि आपको ऐसा लगे कि क्वेश्चन में क्या बोलना चाह रहा है हमें नहीं पता है। ये 2013 CGL TR 1 में आया था, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.